जय हिंद एवरीवन, नमस्कार प्यारे दोस्तों। फाइनली बात करें दोस्तों एक और रिक्रूटमेंट के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता होगा, अपने इस चैनल पे हर रोज़ एक से दो वीडियो अपलोड की जाती है प्यारे बच्चों। तो फाइनली बात करेंगे एक और लेटेस्ट भर्ती के बारे में, BSF engineering group C recruitment 2024 के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता होगा, बीएसएफ से रिलेटेड सारी की सारी जानकारी मिल जाती है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से या फिर वीडियो के नीचे लिंक मिलेगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखा दोस्तों, और इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है ऑनलाइन तरीके से फॉर्म में फिल करना पड़ेगा। ग्रुप सी की ये भर्ती रखी गई दोस्तों, 2024 की बम्पर वैकेंसी निकल गई है। अगर आप एलिजिबल है तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा दोस्तों। सिलेक्शन प्रोसेस बहुत नॉर्मली है, ठीक है। अगर आप क्लास लोगे तो आपका सिलेक्शन डेफिनेटली हो जाएगा, क्योंकि मैंने इसका पेपर बहुत बार अटैम्प्ट कर रखा है दोस्तों, ठीक है। लेकिन मुझे बीएसएफ की जॉब पसंद नहीं है, ठीक है। आप सभी को पता है मुझे इंडियन आर्मी में जाना था। यहाँ पे देखिए दोस्तों, बात करते हैं वैकेंसीज के बारे में। सबसे पहले चाहे एक पोस्ट ज़रूर अप्लाई करना, ठीक है। मैं आपको बार बार बोलता हूँ, प्लम्बर में यूआर में कोई सीट नहीं, अप्लाई मत करना। ईडब्ल्यूएस में कोई सीट नहीं, अप्लाई मत करना। एससी में कोई सीट नहीं, अप्लाई मत करना। एसटी में कोई सीट नहीं, अप्लाई मत करना। सिर्फ ओबीसी वाला स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है, ठीक है, प्लम्बर में, ठीक है। प्लम्बर में क्या मांगा जाएगा वो नीचे आपको बताने वाला हूँ, एकदम नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग अगर आप एलिजिबल हैं तो आप ज़रूर अप्लाई करना, ठीक है। उसके बाद हेड कांस्टेबल कारपेंटर में एक वैकेंसी यूआर में, इसमें सभी अप्लाई कर सकते हो। E W S, O B C, S C, S T सभी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये है आपको यूआर में अप्लाई करना पड़ेगा। यूआर की एज लागू की जाएगी आपके ऊपर, ठीक है। बेसिक पे यहाँ पे देखिए दोस्तों, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये आपका बेसिक पे रखा गया है, ओके। उसके बाद यहाँ पे कांस्टेबल जनरेटर ऑपरेटर की वैकेंसी ज़बरदस्त है, हर साल इसकी कट ऑफ बहुत कम जाती है। सबसे पहले यहाँ पे यूआर की आठ वैकेंसीज हैं, ईडब्ल्यूएस की तीन है, ओबीसी की कोई नहीं है, एससी की एक है, एसटी की एक रखी गई है। टोटल यहाँ पे तेरह वैकेंसीज हैं, एक वैकेंसी एक्स सर्विसमैन की और यहाँ पे दो वैकेंसी यहाँ पे वुमेन कैंडिडेट की है, ठीक है। वेटेज अलग से रखी जाती है वुमेन की, ओके। यहाँ पे इसका इक्कीस सात सौ बेसिक पे दिया गया है दोस्तों, ओके। इसकी भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन नीचे देखने वाले हैं। उसके बाद कांस्टेबल जनरल जनरेटर मैकेनिक की है, कांस्टेबल लाइनमैन की वैकेंसीज है, अच्छी खासी वैकेंसीज है। तो चलते हैं नीचे, यहाँ पे आप सभी को एज के हिसाब से देख सकते हो। आप जनरल में अप्लाई करोगे तो आपकी एज अठारह से लेकर पच्चीस साल सभी पोस्टों में, ठीक है। और एस सी एस टी अगर आपकी सीट है तो आपको पाँच साल की छूट मिल सकती है। ओबीसी में अगर सीट है तो आपको तीन साल की छूट मिल सकती है, एज रिलैक्सेशन, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, नीचे चलते हैं, इंपॉर्टेंट एसेंशियल क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए प्यारे बच्चों, कांस्टेबल हेड कांस्टेबल प्लम्बर के लिए दसवीं पास स्टूडेंट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें आईटीआई सर्टिफिकेट मांगा है प्लम्बर का, और थ्री ईयर एक्सपीरियंस मांगा है दोस्तों, ठीक है, रिलेटिव ट्रेड से। अगर आपके पास प्लम्बर का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है, ओके। उसके बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों, हेड कांस्टेबल कारपेंटर की वैकेंसीज है जो कि दसवीं पास प्लस में आईटीआई सर्टिफिकेट मांगा गया है दोस्तों, ठीक है। अगर आपके पास आईटीआई सर्टिफिकेट नहीं है, थ्री ईयर एक्सपीरियंस है, तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एक्सपीरियंस नहीं है तो व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। कांस्टेबल जनरेटर ऑपरेटर के लिए यहाँ पे दसवीं पास स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपके पास इलेक्ट्रिकल से सर्टिफिकेट हो या फिर वायरमैन से सर्टिफिकेट हो या फिर डीजल डीजल से सर्टिफिकेट हो या फिर मोटर मैकेनिक से सर्टिफिकेट हो दोस्तों, ठीक है। इसमें थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है मांगा गया है तो वो भी आपको लगा देना दोस्तों, ठीक है। मेरा व्हाट्सअप नंबर है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है तो व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए प्यारे बच्चों, कांस्टेबल जनरेट जनरेटर ऑपरेटर की वैकेंसी है दोस्तों। इसमें दसवीं पास स्टूडेंट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं। डीजल से मांगा गया है दोस्तों, आईटीआई मैकेनिक से मांगा गया है दोस्तों, मोटर मैकेनिक से मांगा गया है दोस्तों आईटीआई। अगर आप इसमें एलिजिबल है तो ज़रूर अप्लाई करिए। यहाँ पे थ्री ईयर का डिप्लोमा, थ्री ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट से। अगर आपने आईटीआई की तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कांस्टेबल लाइनमैन, कांस्टेबल लाइनमैन के लिए आईटीआई और यहाँ पे देखिए दोस्तों, इलेक्ट्रिकल से आपने आईटीआई की है, इलेक्ट्रिशियन इलेक्ट्रिकल से या फिर वायरमैन से या फिर लाइनमैन से अगर आपने आईटीआई की है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। या फिर थ्री ईयर का एक्सपीरियंस तो लगाना कंपलसरी है, तो आप इसमें एलिजिबल हैं, ठीक है। जिस भी स्टूडेंट के पास कोई भी एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है तो व्हाट्सअप पे मैसेज कर लेना, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट देख सकते हो। इसमें हाइट जो मांगी गई है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर आपकी हाइट मांगी गई है। और जैसे कि कोई जम्मू मिजोरम से है, जम्मू कश्मीर से है, नागालैंड से है, हिली एरिया से है, तो आपको पाँच सेंटीमीटर की छूट मिलने वाली है। फीमेल को एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर आपकी हाइट मांगी है। चेस्ट यहाँ पे छिहत्तर से लेके इक्यासी सेंटीमीटर मांगी गई है, ठीक है। और वेट आपका यहाँ पे हाइट के अकॉर्डिंग मेल कैंडिडेट का और यहाँ पे फीमेल का कम से कम छियालीस किलो होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों, इन सभी का हाइट वगैरह सब कुछ सेम रहने वाला है, ठीक है। बात कर लेते हैं इसके बारे में, नीचे चलते हैं इम्पोर्टेंट इफ़ेक्ट के बारे में क्या क्या है।
इन सभी पोस्टों का सिलेक्शन प्रोसेस सेम रहने वाला है, ठीक है, चाहे वो कोई भी पोस्ट हो, सब में सेम फिजिकल रहने वाला है, सेम हाइट रहने वाली है, ठीक है। फर्स्ट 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 फेज में क्या होने वाला है, फर्स्ट फेज में यानी कि आपका पेपर होगा, क्या होगा वो आप देख सकते हो यहाँ पे। फर्स्ट फेज में आप सभी का क्या होने वाला है, रिटन एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा सभी पोस्टों का, ठीक है। यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंट रीजनिंग जो कि 20 क्वेश्चन आएंगे 20 नंबर के, जनरल अवेयरनेस आएंगे 20 क्वेश्चन 20 नंबर के, टेक्निकल सब्जेक्ट से 60 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। अगर आप किसी भी पोस्ट में अप्लाई करोगे टेक्निकल क्वेश्चन आएंगे, इस चीज़ का ध्यान रखना। अगर आप ट्रेड के क्वेश्चन लेना चाहते हैं, ट्रेड की क्लास लेना चाहते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज कर लेना, हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ, सिलेक्शन ना हो ना नाम बदल देना, ठीक है। यहाँ पे सौ क्वेश्चन आएंगे, सौ ही नंबर के मिलने वाले हैं, ठीक है। और जितने भी स्टूडेंट हैं अपनी आईटीआई सर्टिफिकेट है तो ही आप इसमें अप्लाई कीजिएगा दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, नीचे चलते हैं। उसके बाद आपका जो सेकंड एग्जामिनेशन होगा वो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। Document verification, physical standard test, running test, ठीक है, practical test and medical test and re medical होगा, ठीक है। इन स्टेप से आप सभी को गुजरना पड़ेगा, ओके। उसके बाद बात करते हैं रनिंग इसमें कितना होगा, 1600 मीटर रनिंग होगा जो कि 6.5 मिनट में आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, यानी कि साढ़े छः मिनट में। और फीमेल को आठ आठ सौ मीटर चार मिनट में क्वालिफाई करना पड़ेगा। लॉन्ग जंप यहाँ पे 11 फीट 3 इंच का है और हाई जंप यहाँ पे साढ़े तीन फीट का है, ठीक है। और फीमेल के लिए 9 फीट 3 इंच का है और यहाँ पे हाई जंप फीमेल के लिए 3 फीट का है, ओके। तो जितने भी स्टूडेंट एलिजिबल है तो ज़रूर अप्लाई करना प्यारे दोस्तों, ओके, क्योंकि मौका बार बार नहीं देता बीएसएफ और अच्छी खासी पोस्ट निकल के है। यहाँ पे भी इसकी जो लास्ट डेट लास्ट डेट जो रखी गई है पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस लास्ट डेट रखी गई है, यानी कि अगले महीने की चार तारीख लास्ट डेट रखी गई है। यहाँ पे जनरल कैंडिडेट के लिए सौ रुपये फीस है, एससी के लिए यहाँ पे फोर्टी सेवन रुपये फीस रखी गई है, ओके, चार्ज वगैरह। यहाँ पे अलग अलग सेंटर बनाए गए हैं, जैसे गुवाहाटी में है, या आप अपने एग्जाम सेंटर अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो अगर आप एलिजिबल है तो, ठीक है। कोलकाता है, दिल्ली है, जोधपुर है, जैसलमेर है, बेंगलोर है, गांधीनगर है, इंदौर है, जम्मू है, ठीक है। तो ये सब आप सभी देख सकते हो। बाकी की कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं, कोई भी डाउट है तो आप comment कर सकते हैं, ओके। कोई भी डाउट आ रहा है तो आप comment बॉक्स में मैसेज कर सकते हो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, लव you guys.